हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग को ये कि हम लोग अपने वर्ड डॉक्यूमेंट्स में इमेजेस किस तरीके से हम इंसर्ट कर सकते हैं, पिक्चर्स किस तरीके से इंसर्ट करनी है, ये मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। ये बहुत सिंपल प्रोसेस है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। एक सिंपल वर्ड फाइल में जब हम अपने टूल बार में देखते हैं तो ऊपर लेफ्ट साइड से तीसरा जो बटन होता है दैट इज़ इंसर्ट बटन. इस इंसर्ट बटन को हमें क्लिक करना है। जब हम इंसर्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो उसके ठीक नीचे जो ऑप्शन आता है वो आता है टेबल, और टेबल के राइट में आती है पिक्चर्स। जब हम पिक्चर्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे पूछता है कि दिस डिवाइस और ऑनलाइन पिक्चर। तो हमारी पिक्चर क्योंकि डिवाइस में या हमारे कंप्यूटर में ही है तो हम दिस डिवाइस पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक नई विंडो खुल करके आती है। जब ये विंडो हमारी खुल करके आती है तो सबसे ऊपर लोकेशन होता है इसमें कि हमें पिक्चर कहाँ से किस फाइल या फोल्डर में से लेनी है या किस ड्राइव में से लेनी है सिस्टम में। और उसके और फिर सबसे नीचे यहाँ पर देखिए फाइल नेम, हमें फाइल का नाम यहाँ पे अगर हमें याद है तो हम फाइल नेम डाल सकते हैं, और उसके बाद इंसर्ट एंड कैंसिल। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मैं यहाँ से भी कोई पिक्चर ले सकती हूँ, स्क्रीनशॉट्स में सपोज सेलेक्ट करके मैं यहाँ से भी कोई पिक्चर ले सकती हूँ, लेकिन मुझे यहाँ से कोई पिक्चर से सपोज मैं स्क्रीनशॉट नंबर 70 में ले रही हूँ, तो इसको मैं इंसर्ट, इसको जब क्लिक करूँगी तो ये सेलेक्ट हो जाएगी और इसके बाद मैं इंसर्ट का बटन या टैब प्रेस करती हूँ तो ये ऑटोमेटिकली ये पिक्चर इंसर्ट हो जाती है। ये देखिए ये पिक्चर इस तरीके से यहाँ पर इंसर्ट हो गई है। अब ये तो उन पिक्चर्स के लिए है जो हमारे सिस्टम में सेव्ड है, तीन में से किसी भी फॉर्मेट में हो सकती है, जेपीजी फॉर्म में या पीएनजी फॉर्म में या जीआईएफ फॉर्म में। इस तरह की तीनों पिक्चर्स हम इंसर्ट मेन्यू में जाकर के हम इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब हमारी पिक्चर जो है वो पीडीएफ फॉर्म में होती है या किसी और फॉर्म में होती है। तो उस केस में क्या होता है, हमारी जो पीडीएफ फाइल है हम उसको खोल लेंगे। फॉर एग्जांपल मैंने एक अपनी ये पीडीएफ फाइल यहाँ पर खोली हुई है। ये पीडीएफ फाइल जब हम खोलते हैं, इसमें से हमको ये पिक्चर सेलेक्ट करनी है, तो हमें जो ध्यान देना है, कई बार पिक्चर बड़ी होती है, हमारी स्क्रीन के साइज़ में नहीं आ रही होती है, तो हम क्या करेंगे कि जूम में जा कर के हमारे पास देखिए जूम टू पेज लेवल वाला ऑप्शन है, तो हम इसको जूम टू पेज लेवल कर लेंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी फिट है तो यहाँ पे कोई परिवर्तन नहीं आया है। लेकिन अगर बहुत बड़ी पिक्चर है तो आप नीचे देखिए जूम टू पेज लेवल, वहाँ पर जाकर के इसको जूम टू पेज लेवल करके ये हमारी स्क्रीन में फिट हो जाए जिससे कि। अब इसके बाद हम विंडोज़ की प्रेस करेंगे, उसी के साथ साथ शिफ्ट और एस, ये तीन कीज हम साथ में प्रेस करते हैं तो हमारे पास एक ऊपर टूल बार आता है, जिसमें आप ये देखिए सबसे लेफ्ट में रेक्टेंगुलर स्निप है, उसके बराबर में फ्री फॉर्म स्निप है, इसके बराबर में विंडो स्निप है कि अगर हमें पूरी विंडो स्निप करनी है, और एक है हमारे पास फुल स्क्रीन स्निप की पूरी की पूरी स्क्रीन हमारी स्निप हो जाएगी। तो हमें ये पिक्चर स्निप करनी है तो हम यहाँ से ये रेक्टेंगुलर स्निप को हम प्रेस करते हैं और इसके बाद जब हम अपनी पिक्चर को सेलेक्ट करते हैं तो जितना पोर्शन हमें पिक्चर का लेना है, सपोज मेरे को केवल ये इतना सा लेना है तो मैं बस इतना ही सेलेक्ट करके और इसको छोड़ दूंगी तो ये ऑटोमेटिकली हमारी क्लिप बोर्ड पे चली जाएगी। ये देखिए मैसेज आ गया, save snip save to clipboard. अब हम अपनी वर्ड फाइल वापस पे वापस आ जाते हैं, उसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं और यहाँ पे जब हम पेस्ट ऑप्शन को क्लिक करते हैं तो ये हमारी इमेज यहाँ पे पेस्ट हो जाएगी। ये देखिए, ये ऊपर, ये यहाँ पे मेरा कर्सर जहाँ पर था ये वहाँ पर ये पेस्ट हो गई है। अच्छा, एक और चीज़ है, एक और ऑप्शन है कि आ, हमारे को सपोज कोई और पिक्चर है, उसको भी दूसरी तरीके से भी हम कर सकते हैं। जैसे कि यही वाली पिक्चर का मैं एग्जांपल देती हूँ। हम प्रिंट स्क्रीन ऑप्शन में भी जा सकते हैं। प्रिंट स्क्रीन जो है हमारे कीबोर्ड पर जो सबसे ऊपर वाली कीज़ होती हैं उसमें F12 के बाद और डिलीट से पहले, डिलीट वाली जो की है उससे पहले प्रिंट स्क्रीन होता है। तो विंडोज़ के साथ जब हम प्रिंट स्क्रीन को प्रेस करते हैं तो ये स्क्रीनशॉट हो जाता है। अब ये स्क्रीनशॉट जो है ये जाकर के हमारा सेव होगा हमारी पिक्चर्स वाली गैलरी में, जहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हमारे जो स्क्रीनशॉट्स हैं ये हमारे बाय डिफ़ॉल्ट वहीं पर जाकर के सब सेव होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने अभी स्क्रीनशॉट ये लिया है प्रिंट स्क्रीन से, तो हम वापस इंसर्ट मेन्यू में जा रहे हैं, हम पिक्चर्स में गए, this device में गए। अब स्क्रीनशॉट्स में मैं यहाँ पे देख लेती हूँ, मैं लार्ज आइकन करके देखती हूँ जिससे कि मेरे को पता चल जाए कौन सी पिक्चर है। तो ये स्क्रीनशॉट नंबर 73 ये आ गया है यहाँ पर। तो ये हम, लेकिन इसमें बस एक कमी ये है कि प्रिंट स्क्रीन जब हम करते हैं तो हमारी पूरी की पूरी स्क्रीन यहाँ पर प्रिंट पूरी का पूरा स्क्रीनशॉट आ जाता है। तो हमें वापस इसकी क्रॉपिंग करनी पड़ सकती है। तो क्रॉप करने के लिए आप फॉर्मेट, पिक्चर के फॉर्मेट ऑप्शन में जा सकते हैं और फिर आप उसको क्रॉप भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने इसको क्रॉप कर दिया।
Here. तो इस तरीके से मेरी पिक्चर क्रॉप हो गई, जितनी मुझे चाहिए थी ये उतनी हो गई। लेकिन इस सबसे बचने के लिए बेहतर है कि हम स्निपिंग टूल का इस्तेमाल करें। आ, मैं आशा करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपकी जो पिक्चर इंसर्ट करने वाली प्रॉब्लम है वो काफ़ी के हद तक कुछ सॉल्व हो गई होगी। Thank you for watching.